हेलो सुर्ट एंडेमस में आप लोग का स्वागत है और आज इस वीडियो में आप लोग को टॉप अपकमिंग स्मार्ट फोन्स के बारे में बताऊंगा जो हमें नवेंबर के महीने के अंदर इंडिया में जो वो देखने को मिलने वाले जिहां आपको पता होगा कि मेरी जो हर महीने की सीरी साथ या टॉप अपकमिंग स्मार्ट फोन्स की मैं सिफ इंडियन मार्केट के लिए ही बात करता हूँ में गलोबली बात नहीं करता हूँ अगर मैं globally बात करूँगा तो बहुत सारे phones मैं आप लोगो बता सकता हूँ लेकिन मैं सिर्फ focus करूँगा इंडिया के लिए क्योंकि हमें मतलब है Indian market से जो भी smartphone November के महिने के अंदर confirmed हो चुके कि इंडिया में launch होगे मैं आप लोगो इस वीडियो में उन वाले smartphones के बारे में बताने वाला हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में ये bell icon भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे latest videos की notification जल्दी से मिल जाए तो यहाँ पर सबसे पहले smartphone की बात करते और यहाँ पर एक नहीं बलकि वो तीन smartphone ने जो आपको Huawei की तरफ से देखने को मिलेंगे इंडिया के अंदर उनके latest announced flagship smartphone Huawei के Mate 20, Mate 20 Pro और Mate 20X यहाँ पर जब October की मैंने में यह launch हुए थे तो यहाँ पर आप लोगो November में इंडिया में देखने को मिलेगा जबकि landing page भी Amazon पर आ चुका था तो यह officially confirmed हो चुका है अब जो तीनो phone है यह बहुत ही powerful phone है तीनो में आपको world का पहला phone मन जाते है तीनो जो 7NM की processor के साथ में आपको मिलेगा करीन के 980 वाला जो बहुत ही powerful आपको देखने को मिलता है तीनो में आपको triple camera मिलते है जबकि जो Mate 20 इन दोनों से थोड़ा lighter है आपको उसमें 12, 16 और 8 का triple camera मिलता है Mate 20 Pro में और Mate 20X में आपको 40, 20 और 8 का triple camera मिलता है Mate 20 Pro, Mate 20X में आपको under display fingerprint scanner मिलते है जबकि Mate 20 के इनदर आपको rear में मिलता है और Mate 20 के अंदर आपको 4000 की बैटरी मिलती है, Mate 20 Pro में आपको 4200 की, Mate 20X में आपको 5000 की बैटरी मिलती है Mate 20X बहुत ही बड़े display वाला phone है, आपको 7.2 इंच की display मिलती है, Mate 20 के अंदर आपको 6.53 की, Mate 20 Pro में आपको 6.39 इंच की और यहाँ पर आप लोगो इसके अंदर जो वो super charger भी मिलता है, जो 40W का आपको output डिता है, आपको IP68 की जो रेटिंग्स मिलती है, आपको उस पे nano microSD card का भी support मिलना है, जो नहीं उन्होंने अनौन्स का है बहुत सारे features मिलते हैं, इतनी मिलते हैं कि मैं आपको क्या बताओ, तो एक premium flexion smartphone है, Huawei की यह phones नवेंबर के महिने में इंडिया में लाँच होगी, अगर आपको यह वाला phone चाहिए रहेगा, तो वेट कर लेना, इसकी price अभी है, मुझे लगता है, 50W के उपर ही जाएगी, फोन होगा, यह Snapdragon 660 के साथ आपको देखने को मिलेगा, जब वहाँ पर मलेशिया में जिब लाँच होता है, जिसकी जो प्राइस थी, जब चाइना में गया तो 36,000 पीस की हुई थी, अब एंडिया में जब आएगा, तो हमें नहीं पता है कि इसकी price यहाँ पर Samsung क्या रखता तो मेरे साथ से वर्थ नहीं होगा, लेकिन देखते है कि कितना जल्दी Samsung नवेंबर में इसको जब लाँच करता है, मेरे पास तो आएगा ही, आपको इसके बार में भी बता देंगे, उसके बाद यहाँ पर नवेंबर के महीने के अंदर, Xiaomi अपने Redmi Note 6 Pro को जो वह लाँच कर acceptable होगा, इंडिया के अंदर Redmi Note 6 Pro आ जाता है, इसी सेम चीज़ के साथ में, सेम प्रोसेसर, Snapdragon 636, सेम कैमरा, आपको वही जो रियर कैमरा, वही बीस का, आपको साथ में दो में के पिसल के कैमरे दी दिया, तो कोड कैमरा हो गया है, प्रोसेसर वगरा सब कुछ से हमें, और एक smartphones को launch करने वाले हैं, लेकिन Vivo की तरफ से तो मुझे confirmation मिल ही चुका है, मैंने internally आज सुबे में उन से बात किया था, क्योंकि मुझे तीन दिन पहले उनका phone आया था, कुछ phone वो launch कर रहे हैं, तो उनने मुझे नाम नहीं बता है, कि कौन सा phone वो launch कर रहे है, Vivo के कोई नाम मु स्पेशली तो यह rebranded version ही होगे जो चायना में भी गए थे, मुझे लगता है वैसी यह phone जो लेके आ सकते हैं, अब जब भी आएगे November के मैने में देखते हैं, क्या लेके आते हैं, मैं आपको उस टेम पे जरू से बता दूँगा, तो यहाँ नोकिया का 7.1 प्लस रिसनली य अच्छी बात है कि हाँ पर HMD इसकी प्राइस में से काफी एग्रेसिफ रखी थी चायना में, 464 वाला जो वेरेंट है वो सिफ 19,000 रुपे में था, जी हाँ, 19,000 में snapdragon 710 मिल रहा है, 664 की जो प्राइस रखी गए थी लगबख से आप लोगो 21,000 की और 6128 की प्राइस थी और देखते हैं कि 7.1 प्रस वैसे रूमर्स आ रहे थे कि 8.1 मन की भी आ सकता है इंडिया के अंदर, आएगा तो नवेंबर के मैने में और प्राइस इस बार, इस बार HMD क्या रखता है, यह तो जब आएगा आपको ज़रू से बारे में बता देंगे, यहाँ पर Infinix के आने वाले समय में कौन सा हो वाले हैं, इतना शायद से इसा वो लोग बोल रहे हैं कि 15-20 ज़रूर्वे की प्राइस में हो सकता है, आप देखते हैं कि इसमें यह कौन सा प्रासेसर यूज़ करते हैं, मुझे लग रहा है कि शायद से P60 होगा, यह MediaTek का, वो ही मुझे जब वो possibility लग रही है, आप देखते हैं यहाँ पर कितना जल्दी नवेंबर में Infinix अपना क्या नाया फोन जो ले के आता है, confirmation तो हो चुकी है, जबी भी आएगा इसके बारे में भी आपको बता देंगे, यहाँ फाइनली जो स्मार्टफोन इंडिया के अंदर, नवेंबर के मह अगर आपको बता दिया कि नवेंबर के महने के इंडिया में लॉंच होने वाले है, तो अगर आपकी कोई चॉइस थी आप वेट कर रहे हैं, मैं कौन सा फॉन पचस कुरू रहे है, इंडिया में लॉंच करता है, तो यह थे मेरे आज के टॉप स्मार्टफोन पिक, जो मैं आप लोगो बता दिया कि नवेंबर के महने के इंडिया में लॉंच होने वाले है, तो अगर आपकी कोई चॉइस थी आप वेट कर रहे हैं, आपको बता देना, वैसे आप लोग के लिए हर महने यह टॉप अपकमिंग स्मार्टफोन सीरीज लाता हूँगा, मिलते हैं आप स्कीप स्मालिग